हेलो गाइज, मैं हूं पप्पू और आज इस वीडियो में जानेंगे फसल फसल वर्गीकरण के आधार क्या है। आज वो चीज़ आपको बताऊंगा जो आज से पहले आप नहीं जानते होंगे। तो चलिए एक एक चीज़ को बड़े ही आराम से समझते हैं। फसल, जिसे इंग्लिश में कहते हैं crop, मनुष्य द्वारा अपनी देखभाल में खेतों में उगाए गए पौधा को फसल कहते हैं और फसल को हम फसली पौधा भी कह सकते हैं। यानी कुल मिलाकर कहा जाए तो जो हम लोग हैं, यानी मनुष्य हैं, तो हम लोग देखभाल करके खेतों में पौधा उगाते हैं उगाते हैं तो वही पौधा हमारा क्या है? फसल। ओके, नेक्स्ट। अब देखिए फसल वर्गीकरण के आधार क्या है, यानी कुल मिलाकर कहा जाए तो फसलों को किन किन वर्गीकरणों के आधार पर बांटा गया है। तो पहला आ जाता है मौसम के आधार पर, दूसरा समय के आधार पर और तीसरा उपभोग के आधार पर। अब चलिए जानते हैं कि मौसम के आधार पर फसलों को कितने भागों में बांटा गया है। मौसम के आधार पर, मौसम के आधार पर फसलों को तीन भागों में बांटा गया है। पहला खरीफ फसल, दूसरा रबी फसल और तीसरा जेठी फसल, जिसे हम लोग जायद फसल भी कहते हैं। तो चलिए अब जानते हैं खरीफ फसल। खरीफ फसल जो फसल जून जुलाई में बोई जाती है तथा अक्टूबर नवंबर में काट ली जाती है, ऐसे फसल को हम लोग खरीफ फसल कहते हैं। उदाहरण में देख सकते हैं, मैंने लिख रखा है धान, गन्ना, ज्वार, बाजरा तथा मक्का इत्यादि। ये जो सारे चीज़ें आप देख पा रहे हैं ये क्या है? खरीफ फसल के उदाहरण। ओके, नेक्स्ट। अब देखिए रबी फसल, जो फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है तथा मार्च अप्रैल में काट ली जाती है, ऐसे फसल को हम लोग रबी फसल कहते हैं। जैसे में गेहूं हो गया, चना हो गया, सरसों, आलू, राई, मटर, खेसारी इत्यादि, ये सारी चीज़ें। नेक्स्ट, अगला है जायद फसल, जिसे हम लोग जेठी फसल भी कहते हैं। जो फसल मार्च से जून के बीच बहुत ही कम समय में बोई जाती है एवं काट काटी जाती है, उसे जेठी फसल कहते हैं। जैसे में हो गया मक्का, ज्वार, जूट, तरबूज, खरबूज इत्यादि। ये सब क्या है? जायद फसल है। ये कम समय में बोई भी जाती है और कम समय में काट भी ली जाती है। तो ऐसे फसल को हम लोग जेठी फसल कहते हैं, यानी जायद फसल। ओके, नेक्स्ट। अब जानते हैं समय के आधार पर फसलों को कितने भागों में बांटा गया है। तो समय के आधार पर भी फसलों को तीन भागों में बांटा गया है। पहला वार्षिक फसल, दूसरा द्विवार्षिक फसल और तीसरा बहुवार्षिक फसल। चलिए अब जानते हैं वार्षिक फसल।
वार्षिक फसल, जो फसल उगने से लेकर पकने तक एक वर्ष या इससे कम समय लेता है उसे वार्षिक फसल कहते हैं। उदाहरण में देख सकते हैं गेहूं, मक्का, धान इत्यादि। ये एक वर्ष से कम समय लेता है, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, वार्षिक फसल। याद रखिएगा, जो फसल उगने से लेकर पकने तक एक वर्ष का समय ले या इससे कम समय लेता हो उसे हम कहेंगे वार्षिक फसल। ओके, नेक्स्ट अगला है द्विवार्षिक फसल। जो फसल उगने से लेकर पकने तक दो वर्षों का समय लेता है उसे द्विवार्षिक फसल कहते हैं। नाम से ही पता चल रहा है द्विवार्षिक यानी दो वर्षों का समय लेगा। ओके, तो द्विवार्षिक फसल में याद रखिएगा जो फसल दो साल में तैयार होता है बस आप उसे कह दीजिएगा द्विवार्षिक फसल। उदाहरण में देख सकते हैं चुकंदर। ओके, नेक्स्ट इसके बाद है बहुवार्षिक फसल, यानी बहुत सालों तक, यानी अनेक सालों तक। तो यहाँ पर देखिए जो फसल अनेक वर्षों तक जीवित रहता है उसे बहुवार्षिक फसल कहते हैं। उदाहरण में देख सकते हैं चाय, नेपियर, लुसर्न इत्यादि। ये सब क्या है, बहुवार्षिक फसल है, बहुत दिनों के बाद तैयार होते हैं, बहुत सालों के बाद ये तैयार होते हैं, इसीलिए इनको कहते हैं बहुवार्षिक फसल। ओके, नेक्स्ट अंतिम में हमारा आ जाता है उपभोग के आधार पर फसलों के प्रकार। तो पहला में आ जाता है धान्य या अनाज। तो धान्य या अनाज में आ जाता है गेहूं, धान, ज्वार, मकई इत्यादि। दूसरा में है दलहन। दलहन में आ जाता है चना, मटर, अरहर इत्यादि। और तेलहन में आ जाता है मूंगफली, सोयाबीन, सरसों इत्यादि। और नकदी में आ जाता है गन्ना, तंबाकू, चाय, कॉफ़ी, आलू इत्यादि। इसके बाद है रेशेदार फसल में जूट हो गया, सन हो गया, कपास इत्यादि। इसके बाद है चारा और हरी खाद में सनई, ढैंचा और बरसीम। ये सारी चीज़ें उपभोग के आधार पर आ जाते हैं। आई होप इस वीडियो में मैंने जो कुछ भी आपको बताया है वो आप आसानी से समझ गए होंगे। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक का बटन ज़रूर से दबा दीजिएगा और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Bye bye, take care.